हाय दोस्तों, मैं prayagrajsharma। मैं आज बात करूंगा दोस्तों bituminous concrete pavement layer part four के बारे में। दोस्तों ये पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है फॉर BC कंक्रीट के लिए, Bitumen कंक्रीट के लिए। दोस्तों ministry of road transportation and highway में इसके बारे में बहुत सारी डिटेल्स जो बताई गई हैं दोस्तों। तो आज हम इसमें देखेंगे जो दोस्तों जो BC mix का हम मिक्स डिजाइन करते हैं तो इस मिक्स डिजाइन करने के लिए उसमें कौन-कौन सी रिक्वायरमेंट्स होती हैं और इसकी परमिसेबल वेरिएशन हम कितना रख सकते हैं एक्चुअल मिक्स डिजाइन में, एक्चुअल मिक्स में। तो दोस्तों इसके बारे में इसमें बता रहा, बताया गया है ministry of road transportation and highway में क्लॉज 507.3 में आप देखेंगे मिक्स डिजाइन के बारे में डिटेल्स बताई गई हैं। नीचे कहा गया है दोस्तों 507.3.1 में requirements for the, for the mix. दोस्तों नीचे बताया गया है कि क्लॉज 505.3.1 सेल अप्लाई। दोस्तों कहा गया है कि जो मिक्स तैयार करते हैं, मिक्स तैयार करने के लिए इस, इसमें जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं वो क्लॉज 505.3.1 के अकॉर्डिंग अप्लाई की जाएंगी इसमें। और इसके बाद दोस्तों बाइंडर कंटेंट के बारे में इसमें बताया गया है कि हम बाइंडर कंटेंट जो भी इसमें यूज करेंगे, हम मिक्स डिजाइन जब भी करेंगे तो जो बाइंडर कंटेंट हम यूज करेंगे उसके बारे में इसमें 507.3.2 में कहा गया है कि क्लॉज 505.3.2 सेल अप्लाई, जो क्लॉज 505.3.2 में दिया गया है तो वो पूरी डिटेल्स को अच्छे से रीड किया जाएगा और उसमें जो भी बताया गया है तो वो उसके अकॉर्डिंग ही हमको बाइंडर कंटेंट जो है वो टेक, टेक, टेक करना लेना है मिक्स डिजाइन में दोस्तों। इसके बाद दोस्तों इसमें job mix formula जो हम तैयार करते हैं प्लांट में चलाने के लिए, मिक्स मिक्स निकालने के लिए, BC mix निकालने के लिए, तो इसके बारे में इसमें 507.3.3 में बताया गया job mix formula के बारे में कि job mix फार्मूला जो हम तैयार करेंगे वो क्लॉज 505.3.3 को अप्लाई करते हुए हम job mix formula तैयार करेंगे। सबसे पहले सभी इंग्रेडिएंट की ग्रेडिंग की जाएगी और ग्रेडिंग करने के बाद सभी इंग्रेडिएंट की कंबाइंड ग्रेडिंग देखी जाएगी और कंबाइंड ग्रेडिंग देखने के बाद ये जब वो ग्रेडिंग मैच हो जाएगी, जो हमारा ग्रेडेशन दिया रहता है दोस्तों, जो ग्रेडिंग दी हुई है BC, BC की ग्रेडिंग दी हुई है, यदि मटेरियल्स हमारा लिमिट में आता है तो उसके बाद दोस्तों हम प्लांट का Trial करते हैं। तो उसके बारे में इसमें नीचे डिटेल्स बताई गई है। क्लॉज 507.3.4 में plant trials permissible variation in job mix formula, जो भी हम job mix formula बनाते हैं मिक्स डिजाइन के द्वारा, तो उसमें जब हम प्लांट से एक्चुअल मिक्स निकालते हैं तो प्लांट से एक्चुअल मिक्स निकालने के बाद दोस्तों उसकी ग्रेडिंग की जाती है और ग्रेडिंग करके देखते हैं हम कि उसमें जो हमारी सीव्स हमने जो ली है मिक्स डिजाइन में, बीसी की मिक्स डिजाइन में जो सीव हमने यूज किया है, तो उन सीवों में कितना पासिंग परसेंटेज में वेरिएशन आ रहा है, तो वो चेक करने के लिए दोस्तों हम देखते हैं कि इसमें परमिसेबल वेरिएशन कितना दिया गया, लिमिट कितना दिया गया है कि जो हमारा वेरिएशन आ रहा है तो वो कितने परसेंट तक इसमें अलाउ किया जाएगा। Plant Trial मिक्स में जो एक्चुअल मिक्स रहेगा उसमें कितने परसेंट तक परमिसेबल वेरिएशन हम अलाउ कर सकते हैं job mix formula के लिए दोस्तों। इसमें कहा गया कि the requirements for plant trials shall be as specified in clause 505.3.4 and permissible limits for variation as given in table 500-18। दोस्तों कहा गया है कि Plant Trial के लिए जो भी इसकी रिक्वायरमेंट्स है वो क्लॉज 505.3.4 में स्पेसिफाइड है और इसमें जो परमिसेबल वेरिएशन लिमिट बताई गई है वो टेबल 500-18 में बताई गई है job mix formula के लिए। जब भी हम job mix formula से जब प्लांट से मिक्स निकालते हैं, एक्चुअल मिक्स निकालते हैं और उसकी ग्रेडिंग चेक करते हैं तो उसमें जो वेरिएशन आता है वो कितने परसेंट तक अलाउ रहती है दोस्तों, तो परमिसेबल वेरिएशन कितना होना चाहिए, तो इसके बारे में नीचे डिटेल्स बताया गया है दोस्तों। इसमें बताया गया कि यदि एग्रीगेट का जो साइज है वो 19 mm की सीव से पासिंग हो रहा है, जो पासिंग 19 mm की सीव से पासिंग मटेरियल से एग्रीगेट का, तो प्लस माइनस सेवन परसेंट तक उसमें वेरिएशन हम रख सकते हैं। जो उसकी लिमिट दी रहती है तो उसमें वेरिएशन कितना five plus minus seven percent तक हम उसमें वेरिएशन रख सकते हैं, उसमें हो सकता है दोस्तों, जो भी हम ग्रेडिंग टेस्ट करेंगे प्लांट में। इसके बाद दोस्तों इसमें aggregate passing 13.2 mm and 9.5 mm plus minus six percent permissible variation बताया गया है कि यदि जो हमारी शीव है 13.2 mm और 9.5 mm की सीव से पासिंग जो एग्रीगेट रहेगा वो प्लस माइनस सिक्स परसेंट तक उसमें हम वेरिएशन रख सकते हैं job mix formula में। जो भी हमारा एक्चुअल मिक्स निकलेगा तो उसमें variation plus minus six percent तक हो सकता है। job mix formula से के द्वारा जब हम प्लांट से मटेरियल निकालते हैं तो उसमें जो मिक्स निकालेंगे तो एक्चुअल मिक्स में प्लस माइनस सिक्स परसेंट तक हम वेरिएशन रख सकते हैं, उसमें हो सकता है दोस्तों, हम रख नहीं सकते, उसमें हो सकता है जो मटेरियल्स रहेगा। इसके बाद दोस्तों एग्रीगेट पासिंग 4.75 mm की सी में प्लस माइनस फाइव परसेंट तक परमिसेबल वेरिएशन रहेगा। जो 4.75 mm की सी से पासिंग मटेरियल्स होगा, एग्रीगेट होगा, वो प्लस माइनस फाइव परसेंट तक उसमें परमिसेबल वेरिएशन हो सकता है दोस्तों। इसके बाद ग्रेडिंग एग्रीगेट पासिंग 2.36 mm और 1.18 mm, 0.6 mm, इन तीनों सीव के लिए दोस्तों इसमें प्लस माइनस फोर परसेंट बताया गया है कि परमिसेबल वेरिएशन जो है इन तीनों सीव के लिए पासिंग एग्रीगेट के लिए प्लस माइनस फोर परसेंट तक हो सकता है इसमें। इसके बाद दोस्तों नीचे आप देखेंगे तो इसमें बताया गया है कि aggregate passing 0.3 mm and 0.15 mm के लिए plus minus three percent permissible variation इसमें बताया गया है कि जो एक्चुअल मिक्स निकालेंगे हम प्लांट से तो उसमें प्लस माइनस थ्री परसेंट तक उसकी लिमिट में वेरिएशन हो सकता है दोस्तों aggregate passing 0.3 mm and 0.15 mm की सीयू में। इसके बाद दोस्तों aggregate passing 0.075 mm की सीयू से जो पासिंग एग्रीगेट होता है दोस्तों उसमें प्लस माइनस 1.5 mm तक वेरिएशन परमिसेबल वेरिएशन हो सकता है। इसके बाद इसमें नीचे बाइंडर कंटेंट के बारे में बताया कि जब हम Bitumen कंटेंट उसमें ऐड करते हैं, मिक्स डिजाइन करते हैं, जो job mix formula में Bitumen कंटेंट होता है तो उसमें variation plus minus zero point three percent तक एक्चुअल मिक्स में हो सकता है दोस्तों परमिसेबल वेरिएशन। इसके बाद मिक्सिंग टेम्परेचर जो रहेगा, जो प्लांट में हम जब मिक्स करते हैं bc mix को, तो मिक्सिंग टेम्परेचर जो रहेगा वो प्लस माइनस टेन डिग्री सेल्सियस तक उसमें परमिसेबल वेरिएशन हो सकता है। जितना हमको प्लस टेम्परेचर चाहिए मिक्सिंग टेम्परेचर, उसमें प्लस माइनस टेन डिग्री सेल्सियस तक उसमें मिक्सिंग टेम्परेचर हम जो है दोस्तों।